Hello friends, welcome to my YouTube channel Stiphan Academy में आपका स्वागत है। और दोस्तों, आज का हम वीडियो लेकर आए हैं एग्रीकल्चर से जो लोग ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम देने वाले हों उनके लिए और bscagriculture1stsemeater वालों के लिए। यहाँ से क्वेश्चन कुछ इंपॉर्टेंट बनते हैं, तो मैं आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ। तो वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगे दोस्तों तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करते रहिए, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं संघ, मतलब जो फाइलम होते हैं, संघ होते हैं, वो कितने प्रकार के होते हैं और कौन-कौन से होते हैं तथा इस किस संघ में किस प्रकार के प्राणी आते हैं और इसमें कौन-कौन से संघ पाए जाते हैं और इसकी विशेषताएं जो होती हैं, लक्षण जो होते हैं वो क्या-क्या होते हैं, इनके बारे में चर्चा करेंगे दोस्तों। तो वीडियो में आप लोग बने रहिए अंत तक और देखते रहिए लगातार। चलिए इस वीडियो में हम लोग सबसे पहले बात करने वाले हैं संघ जो होता है हमारा पोरीफेरा। पोरीफेरा के प्रमुख लक्षण बताएंगे हम लोग, ठीक है। क्या है संघ पोरीफेरा है, तो पोरीफेरा के जो प्रमुख लक्षण हैं उनके बारे में बात करेंगे। पोरीफेरा क्या होता है, तो पोरीफोरा जो होता है ये छिद्रधारक, मतलब पोरी, पोर से मतलब क्या होता है, छिद्र होता है, तो ये छिद्रधारक, इसमें सभी जंतु जो आते हैं वो छिद्रधारक वाले आते हैं, ठीक है। इसमें बात करेंगे सबसे पहले, पहले इसकी विशेषता क्या दी गई है कि इस संघ के जंतु समुद्री और जलीय होते हैं। इस संघ में कौन से जंतु आते हैं, समुद्री और जलीय वाले जंतु आते हैं। नंबर दो पर बात करेंगे कि इनका शरीर लंबा, नालबद्ध तथा गोलाकार, वृत्ताकार एवं तस्तरीनुमा तथा शाखान्वित होते हैं। ये इनकी क्या है, विशेषताएं हैं, तस्तरीनुमा तथा शाखान्वित भी होते हैं। नंबर तीन पर बात करने वाले हैं कि ये शारीरिक संगठन, कोशिकीय स्तर एवं श्रम विभाजन होता है। इनमें इनमें क्या किया जाता है, जो शारीरिक संगठन, कोशिकीय स्तर का एवं श्रम विभाजन का भी होता है। अब आगे बात करते हैं नंबर चार। नंबर चार पर क्या दिया गया है कि सॉरी, नंबर चार पर दिया गया है शरीर दो स्तरीय, बाहर चपटी, बाहर जो चपटी जो संरचना होती है उसे क्या कहते हैं, पिनेकोसाइट, पिनेकोसाइट कहते हैं, तथा भीतरी जो संरचना होती है उसे कहते हैं काइनोसाइट, तथा दोनों के मध्य को मीजोकाइम कहा जाता है। ये जो शरीर की जो संरचनाएं होती हैं पिनेकोसाइट तथा काइनोसाइट होती हैं और दोनों के मध्य जो स्थान होता है उसे क्या कहते हैं, मीजोकाइम कहा जाता है। ये इसकी हम विशेषताएं बता रहे हैं, किसकी बता रहे हैं, जो संघ है आपका पोरीफेरा। नेक्स्ट विशेषता के बारे में बात करते हैं तो इसमें आती है आप लोगों की पाँच नंबर पर। पाँच नंबर पर दिया गया है कि संपूर्ण शरीर को साधे रखने के लिए मध्य स्तर में कंटिकाओं का कंकाल होता है। कंटका क्या होते हैं, मतलब कांटेनुमा जो संरचना होती है उन्हें कंटकाएं कहते हैं। तो कंटकाओं का क्या होता है, कंकाल होता है इसमें। नंबर छः पर बात करेंगे पाचन अंतःकोशिकीय, अंतःकोशिकीय होता है। जो पाचन तंत्र होता है ये क्या होता है, अंतःकोशिकीय होता है हमारा। अब नेक्स्ट सात नंबर पर बात करेंगे क्या होता है, जनन लैंगिक व अलैंगिक दोनों प्रकार का होता है। इस प्रकार के जंतुओं में क्या होता है, इसमें जनन जो होता है वो लैंगिक और अलैंगिक दोनों प्रकार का होता है, सेक्सुअल एसेक्सुअल दोनों प्रकार का होता है। और इसमें एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो इसमें कौन कौन से आते हैं, साइकन और स्पंजिला। अब साइकन और स्पंजिला जो आते हैं वो इसमें आते हैं।
अब इसमें जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है आप लोगों से, वो क्या पूछा जाता है बोर्ड एग्जाम में, तो वो पूछा जाता है साइकन। साइकन ज़्यादा आप लोगों का इंपॉर्टेंट रहता है, स्पंजला कम पूछा जाता है, ठीक है। तो ये इसकी विशेषता थी। नेक्स्ट बात करते हैं संघ निडेरिया। निडेरिया संघ होता है उसकी बात कर लेते हैं। नेक्स्ट संघ आपका पहला था आपका पोरीफेरा, इसके बाद आता है संघ निडेरिया। निडेरिया के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर दिया गया संघ क्या होता है, निडेरिया। निडेरिया मतलब सीलेंट्रेटा भी इसे कहा जाता है। और निडेरिया का जो अर्थ होता है वो क्या होता है, दंश कोश का धारक। मतलब दंश कोश का क्या होता है, इनके पास एक कांटेनुमा संरचना ऐसी होती है, वो वो बोली जाती है दंश कोश का धारक, ठीक है। अब इस संघ के जो प्रमुख लक्षण हैं उनके बारे में देख लेते हैं। तो पहले में बताया गया कि इस संघ के जंतु जंतु समुद्री, एकाकी तथा संघीय होते हैं। कैसे होते हैं? समुद्री, एकाकी और संघीय होते हैं। नंबर दो पर बात करेंगे कि शरीर की आकृति जो होती है द्विरूपीय होता है तथा बेलनाकार, पॉलिप तथा तस्तरीनुमा मेड्यूसा भी पाया जाता है। इसमें क्या होता है, शरीर की जो आकृति होती है वो द्विरूपीय होती है तथा बेलनाकार, पॉलिप तथा तस्तरीनुमा मेड्यूसा भी इसमें पाए जाते हैं। आगे बात करते हैं नंबर तीन। नंबर तीन में क्या दिया गया है कि शरीर दो स्तरों, बाह्य चर्म तथा अंतःचर्म से निर्मित होता है। शरीर दो स्तरों, दो स्तर इसमें होते हैं, बाह्य चर्म होता है और अंतःचर्म होता है, इससे शरीर पूरा बना हुआ होता है। नंबर चार पर हम लोग बात करने वाले हैं देह गुहा आहार नलिका का कार्य करती है। देह गुहा जो होती है वो आहार नलिका का कार्य करती है, जिसे सीमेंट्रॉन कहते हैं। सीमेंट्रॉन इसे कहा जाता है। आहार नलिका को क्या कहा जाता है? सीमेंट्रॉन कहते हैं। ये आप लोगों से क्वेश्चन इस प्रकार पूछे जा सकते हैं, जैसे कि इसमें से कुछ ऑब्जेक्टिव भी आप लोगों से पूछे जाते हैं ना, देह गुहा किसका कार्य, आहार नलिका का कार्य करती है और इसे क्या कहते हैं, सीमेंट्रॉन कहते हैं। तो इस प्रकार से भी आप लोगों के ऑब्जेक्टिव में, ऑप्शनल में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। नंबर पाँच पर बात करते हैं कि इसके अग्रभाग पर मुंह के चारों ओर स्पर्शक पाए जाते हैं। मुंह के चारों ओर स्पर्शक क्या होते हैं, कुछ बाल जैसी संरचना होती है, उन्हें क्या कहा जाए, स्पर्शक होते हैं। मतलब अगर उन्हें छू लोगे तो उनसे पता चल जाएगा जंतु को, ठीक है। अब बात करते हैं नंबर छः पर। नंबर छः पर क्या होता है, स्पर्शक पर, स्पर्शक जो पाए जाते हैं उन पर क्या होता है, स्पर्शक पर दंश कोशिकाएं पाई जाती हैं। ये शिकार को पकड़ने, सुरक्षा में सहायक होती हैं। शिकार को पकड़ने तथा सुरक्षा में करने में सहायक मानी जाती हैं, ठीक है। बात करते हैं नंबर सात। नंबर सात पर क्या कहा गया है कि इसके मुंह को हाइपोस्टोम कहते हैं, जिस पर छः से दस स्पर्शक लगे होते हैं। छः से दस स्पर्शक इस पर लगे हुए होते हैं और इसके मुंह को क्या बोलते हैं, हाइपोस्टोम कहते हैं। नंबर एट में बात करते हैं, इसमें क्या पाया जाता है, लैंगिक इसमें जनन पाया जाता है, लैंगिक जनन पाया जाता है। इसके जो एग्जाम्पल है वो कौन कौन से हैं, नंबर एक पर हाइड्रा और मूंगा। अब इसमें जो इंपॉर्टेंट है वो आपका सबसे ज़्यादा पूछा जाता है हाइड्रा। हाइड्रा अधिकतर आप लोगों का पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप लोगों को अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए। और ये वीडियो ट्वेल्थ जो एग्जाम देने वाले हैं एक एग्रीकल्चर से ट्वेल्थ वाले और जो bscagriculture 1stsemeater वाले स्टूडेंट, उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सो प्लीज़ वीडियो को पूरा अंत तक देखिए और उनके साथ बच्चों के साथ शेयर भी करें वीडियो, ठीक है। चलिए मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।